हेलो दोस्तों, नमस्कार। Santoshi Future Classes में आप सभी का स्वागत है। आज हम Reasoning के और इसमें कुछ क्वेश्चन Math के हैं जो कि आपके आने वाली शिक्षक भर्ती, जो मतलब शिक्षक भर्ती आई है आपकी बिहार की, उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि हमने जीएस का काफ़ी क्वेश्चन करवा दिया था। हम सोच रहे थे कि आज Math का क्वेश्चन करवा देते हैं और Reasoning का क्वेश्चन देखते हैं आपका Math और Reasoning कहाँ तक तैयार है। तो जो, जो भी यहाँ पे आपको क्वेश्चन मिलेंगे सब BPSC के द्वारा पूछा गया है, ठीक है। तो चलिए हम बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। अब देखिए, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे, ठीक है, क्योंकि आपके भर्ती तक ऐसी वीडियो मिलती रहेगी। पहला देखिए, आपका Reasoning का क्वेश्चन है, इसको आप पहले वीडियो पॉज करके खुद सॉल्व करिए, अगर नहीं आ रहा है तब इसके बाद आप वीडियो को स्टार्ट करिए, ठीक है, ऐसे आपका ज़्यादा बेनिफिट होगा। पहला क्वेश्चन लिखा गया है, इसमें जो ये है इसमें कौन सा होगा, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं यहाँ पे क्या हो सकता है। तो यहाँ पे लिखा गया है, आप अगर सॉल्व कर लिए होंगे तो अब हम बताएं। देखिए यहाँ पे इस साइड से चलिए, चौवालीस में से सैंतीस घटा दीजिए, चौवालीस से सैंतीस घटाइए तो कितना आएगा आपको, सात आ रहा है। सात को अगर सात से हम फिर मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ रहा है, फोर्टी नाइन आ रहा है। देखिए एक बार घटा के देखिए, चौवालीस में से सैंतीस घटाइए, इसके बाद सात आया, सात को सात से मल्टीप्लाई कर दीजिए, फोर्टी नाइन आ रहा है, ठीक है। अब देखिए दूसरा भी ऐसे ये भी कर दीजिए, इसके बाद ये कर देते हैं, अट्ठावन को तिरपन में से घटा दीजिए, वो अट्ठावन में से तिरपन घटाइए, फिफ्टी एट में से तिरपन घटा दीजिए, ठीक है। तो कितना आ गया आपका, पाँच आ गया, पाँच आ गया। अब कह रहा है यहाँ भी सात से मल्टीप्लाई किया गया है, यहाँ भी आप सात से मल्टीप्लाई पर पैंतीस आ गया, देखिए पैंतीस आ गया, इसमें भी घटाइए, बावन में से इकतालीस घटा दीजिए। उस टाइप के सवाल ऐसे ही घटा और जोड़ के करना है, ठीक है। वहाँ पे तो यहाँ पे आपका कितना आ जाएगा, तो यहाँ पे एक आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे पाँच में से चार गया, एक आ जाएगा। इसको भी सात से मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना आ जाएगा, सतहत्तर आ जाएगा। तो यहाँ पे आपका सेवेंटी सेवन। देखिए BPSC में प्री में इस बार पूछा गया है, तो जो BPSC में एक से पाँच वाले या अदर मतलब जो आ, आ, एक आठ से ऊपर हैं उन सब के लिए ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए हम दूसरा देख लेते हैं क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन क्या है, दूसरा क्वेश्चन कर रहा है, क्या कर रहा है, पंद्रह लिखा गया है, बीस, बत्तीस, बासठ, एक सौ अट्ठारह, दो सौ अड़तालीस। तो ठीक है, ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, ठीक है।
तो अगर इस क्वेश्चन को आप कर लेते हैं तो आपको का कॉन्फिडेंस काफ़ी बूस्ट होगा। देखिए पंद्रह से बीस कैसे हुआ, अब देखिए पंद्रह से आपका बीस कैसे हुआ, तो पंद्रह से बीस कैसे हुआ, आपका हुआ होगा पाँच जोड़े होंगे तभी बीस हुआ होगा। लेकिन बीस से बत्तीस कैसे हुआ, तो बीस से बत्तीस कैसे हुआ, इसमें आपका बारह जोड़े होंगे तभी तभी ऐसे हुआ। तो कैसे जोड़ सकते हैं बताइए, वो जोड़ कैसे सकते हैं? तो इसमें जोड़ने का इनका पैटर्न ये है। देखिए पंद्रह से अगर बीस कर रहे हैं तो यहाँ पे आपका दो का वर्ग प्लस एक कर रहे हैं, ठीक है, तब यहाँ पे पाँच आ रहा है तो पाँच यही जोड़ दे रहे हैं प्लस पाँच, ठीक है, इतना आपको समझ में आ गया। अब देखिए हम बीस से बत्तीस करते हैं, ठीक है, बीस से बत्तीस करते हैं। अब तीन का वर्ग, तीन त्रिक का नौ, क्योंकि यहाँ बारह जोड़ना है ना, और तीन अभी और लाना है तभी तो यहाँ पे बारह हो जाएगा ना। यहाँ बारह पहले मैं लिख देता हूँ। बारह बनाने के लिए क्या करेंगे, तीन का वर्ग करेंगे प्लस यहाँ पे तीन कर देंगे, तब यहाँ बारह हो जाएगा, तो बारह आप जोड़ देंगे, बत्तीस आ गया। अब देखिए बत्तीस से आप बासठ करेंगे कितना आ जाएगा, बत्तीस से बासठ, ठीक है। अब देखिए पैटर्न क्या चल रहा है, दो चल रहा है, तीन चल रहा है, ठीक है, तो दो तीन, अब फिर पाँच चलाइए तो पाँच का वर्ग, ठीक है, पच्चीस, इसके बाद कितना आ गया, यहाँ तीस जोड़ेंगे ना, अगर तीस जोड़ देंगे तभी तो ये बासठ बनेगा, तो पच्चीस पाँच तीस, पाँच जोड़ दीजिए, तो यहाँ पे पैटर्न क्या चल रहा है, एक तीन पाँच। अब देखिए बासठ से कितना आ गया, एक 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 सौ अट्ठारह आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, पाँच आ गया, फिर सात करेंगे, ठीक है, सात का वर्ग सात सते उनचास प्लस कितना जोड़ेंगे, देखिए एक तीन पाँच छः तो नहीं, सात ही रहेगा ना, सात आ गया, तो उनचास और सात छप्पन, छप्पन करेंगे तब एक सौ अट्ठारह आ गया, ठीक है। अब एक सौ अट्ठारह से दो सौ अड़तालीस करना है आपको, ठीक है, दो सौ अड़तालीस करना है। अब यहाँ पे देखिए दो तीन पाँच सात, अगर यहाँ पे अब हम कितना कर देंगे, ग्यारह ग्रहियाँ में, क्या, ठीक है, तो क्योंकि ये क्या अभाज्य संख्या चल रहा है, दो तीन पाँच सात, इसके बाद ग्यारह अभाज्य संख्या है, तो ग्यारह का वर्ग करेंगे तो ग्यारह ग्रहियाँ एक सौ इक्कीस प्लस यहाँ पे सात था ना, अब यहाँ पे दो दो का अंतर चला, एक तीन पाँच सात, यहाँ नौ जोड़ देते हैं, ठीक है। ये थोड़ा सा टिपिकल सवाल लग रहा होगा आपको। ग्यारह का रही हम एक सौ इक्कीस होता है, एक सौ इक्कीस यहाँ पे मैं जोड़ देता हूँ प्लस नौ, तो नौ एक दस, दो एक तीन एक, फिर एक सौ तीस और एक सौ अट्ठारह जोड़ेंगे, एक सौ अट्ठारह जोड़ेंगे हम यहाँ पे, कितना आ जाएगा, आठ तीन एक चार एक एक दो, दो सौ अड़तालीस आ गया। अब ग्यारह तक तो आ गया, अब इसके बाद ग्यारह के बाद तेरह आ आता है, तो तेरह का वर्ग हम करेंगे। अब ये इससे ये बनाएंगे, देखिए तेरह का वर्ग अब करेंगे ना, तेरह के वर्ग के बाद नौ तो आ गया, नौ के बाद कितना आ जाएगा, ग्यारह आ जाएगा।
ठीक है, तो तेरह का वर्ग कितना आ जाएगा, एक छः नौ आ जाएगा। इसके बाद ग्यारह जोड़ देंगे तो कितना है, नौ एक दस, छः एक सात एक आठ है और एक, कितना आ जाएगा, एक सौ अस्सी आ गया। अब एक सौ अस्सी दो सौ अड़तालीस में जोड़ेंगे तो दो सौ अड़तालीस प्लस एक सौ अस्सी कितना आ गया, आठ आ गया। आठ चार बारह के दो, दो एक तीन एक चार, चार सौ अट्ठाईस आ गया। देखिए कैसे जुड़ा है, यहाँ पे दूसरा पैटर्न पहले पे चलेगा, दूसरे पे दूसरा पैटर्न चल रहा है। यहाँ पे क्या रहा, एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह चल रहा है, और पहले स्क्वायर वाले पैटर्न में क्या चल रहा है, दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह, या अभाज्य संख्या इसमें चल रहा है। ठीक है, तो ये इस टाइप के सवाल आपका बनने की संभावना बन जाती है। ठीक है, हो सकता है ऐसे ही सवाल आए लेकिन थोड़ा सा इसे डिजिट सिंपल कर दे, लेकिन अगर आप जाने रहेंगे कि स्क्वायर करने के बाद कैसे जोड़ा घटाया जाएगा तो वहाँ पर आप कुछ दिमाग लगा पाएंगे। ठीक है, ये मेरे इस क्वेश्चन करवाने का मतलब यही था, और इतना कठिन क्वेश्चन नहीं आएगा आप में इतना जान, लेकिन मेरे क्वेश्चन करवाने का ये मतलब था कि अगर आप इस टाइप के क्वेश्चन कर लेते हैं तो आपका वो जो मे, मेमोरी बूस्ट है वो बूस्ट हो जाएगा और आप सिंपल सवाल कर लेंगे। ठीक है, चलिए यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे क्या करें, ये भी देखिए BPSC में आया है। निम्नलिखित शब्दों में तार्किक सार्थक क्रम सजाइए। इसमें कह रहा है सबसे पहले बड़े कौन है, जिनकी जिससे जिनकी चेयर एकदम सामने लगेगी, फिर उसके पीछे उनकी चेयर लगेगी, फिर उनके पीछे, फिर तो सबके सबसे आगे चेयर किसकी लगेगी, तो हम सब जानते हैं पहले पे राष्ट्रपति, तो राष्ट्रपति दूसरे पे हैं, इसके बाद उपराष्ट्रपति, तो उपराष्ट्रपति पहले पे हैं, दूसरा पहला, ठीक है। इसके बाद अपने पीएम मोदी जी आ जाएंगे, ठीक है, तो यह ये आपके चौथे पे हैं, तो 214 कहीं पे है, देखिए सी वाला, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आपके पेपर में बनने की संभावना, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, घड़ी वाला। ऐसे क्वेश्चन पूछ लेता है कि पाँच और छः के बीच घड़ी की दोनों सुइयों के बीच एक कब एक साथ होंगी, ठीक है। तो पाँच और छः के बीच कब दोनों एक साथ होंगे, इसका एक फार्मूला जब से कि कब एक पाँच छः के बीच, चार पाँच के बीच, तीन चार के बीच कब होंगे, तो इसका एक फार्मूला होता है। जब एक साथ होंगे तो कितने डिग्री का कोण बनेगा, जब एक साथ कोई चीज़ हो जाएगी तो जीरो डिग्री का, क्योंकि उसी पे पाँच और छः के बीच में उसी पे क्या होगा आपका, एक सुई इस पे आ गई और उसी के एक सुई इस पे आ गई, तो कोई कोण बना, कोई इधर उधर हो गया, मान लो ऐसे होगा, एक सुई ऐसे हो गई तब कोण बनता है, जब उसी पे आ गए तो जीरो कोण बन जाता है। तो इसका फार्मूला होता है दो बटे ग्यारह A one plus A two. अब देखिए क्या करेंगे, अब जब एक साथ होगी तो यहाँ पे जीरो मान लेंगे, जब एक साथ होगी तब यहाँ पे जीरो मान लेंगे। अगर कहेगा आपका विपरीत होगा, तो जब विपरीत होगा तो कितना डिग्री का कोण बनेगा? 180। तो अगर विपरीत कहेगा, जैसे छः बज रहा है, ये एक सुई यहाँ हो गई, एक सुई बारह, बड़ी वाली सुई बारह पे, तो ये विपरीत हो गया तो 180 का कोण बन जाएगा, ठीक है। ये 180, तब यहाँ पे ए टू के स्थान पर 180 रख देंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक साथ का रहा है तो एक साथ मतलब जीरो, तो यहाँ पे ए टू के स्थान पे जीरो रख देंगे, तो दो बटे ग्यारह हो जाएगा। ए वन कितना हो जाए? पाँच। हमेशा पाँच में तीस का मल्टीप्लाई करेंगे, चाहे चार और छः के बीच में, तो चार में तीस का मल्टीप्लाई करेंगे, ये ए वन होता है, ठीक है। और जैसे तीन और पाँच, जैसे लग रहा कह रहा है चार और छः के बीच में, तो यहाँ पे फिर तीस का मल्टीप्लाई करेंगे चार में, ठीक है। यहाँ पाँच और जो आगे वाले में तीस से मल्टीप्लाई बार बार कर देंगे, ठीक है। तो कितना हो जाएगा? पाँच तिहाई पंद्रह, डेढ़ सौ हो जाएगा, ठीक है। अब इसको हल कर दीजिए, तीन सौ बट्टे कितना हो जाएगा? ग्यारह। तो अब इसको भाग कर दीजिए, तब इसको भाग कर देते हैं हम, देखिए यहाँ पे तीन सौ भागे ग्यारह, तो ग्यारह दुनाई बाईस, कितना हो जाएगा? आठ, इसके बाद जीरो, तो ग्यारह दुनाई बाईस हो गया। अब इसको ग्यारह सते सतहत्तर, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा? तीन हो जाएगा। अब देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, सत्ताईस है जो निकालेंगे वो पहले लिख देंगे, सत्ताईस जो निकालेंगे पहले लिख लेंगे, जो नीचे रहेगा उसको ऊपर लिख देंगे, जो आगे रहेगा उसको नीचे चला जाएगा। तो सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह, सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह आ गया। और किससे पाँच और पाँच है तो यहाँ पे पाँच, तो पाँच बजकर पाँच बजकर सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह मिनट, ठीक है, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही आप करिएगा। अभी एक क्वेश्चन और आएगा फिर हम बताएंगे तो आपको सिंपल लगेगा। कह रहा है क्यू एन के ई, ये देखिए हेड मास्टर में आया है लुप्त, आप इसको वीडियो पॉज करके बताइए क्योंकि सिंपल क्वेश्चन है। क्यू का कितना होता है? तो क्यू का होता है सत्रह, एन का कितना होता है? चौदह होता है, के का कितना होता है? ग्यारह होता है। तो देखिए माइनस तीन जा रहा है तब सत चौदह आ रहा है, यहाँ माइनस तीन जा रहा है तब है। अब के के बाद फिर माइनस ग्यारह में से तीन गया कितना हो जाएगा? तो आठ आ जाएगा। तो आठ का कितना होता है? यहाँ पे आपका के में से माइनस तीन घटा दीजिए तो ये एच हो जाएगा। तो आठ तीन ग्यारह होता है ना, तो एच आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। एच एच में से फिर तीन घटाएंगे तो पाँच आ जाएगा, तो पाँच पे ई होता है, ठीक है। चार आठ सोलह चौंसठ, तो वीडियो पॉज करके बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आप इसको बता सकते हैं इसका कितना होगा, तो बताइए। अब देखिए यहाँ पे लिखा गया है चार दुनाई आठ, आठ इंटू टू सोलह, इसके बाद सोलह दूनी बत्तीस। ये देखिए सिंपल, एकदम सिंपल क्वेश्चन था। देखिए BPSC हेडमास्टर, सोचिए जब हेडमास्टर में इतना सिंपल क्वेश्चन दे सकता है तो आपके पेपर में ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं, आपके पेपर में भी सिंपल क्वेश्चन आएगा। अभी देखिए हम कितना क्वेश्चन हेडमास्टर लेकर आए हैं। अब देखिए लिखा है जेड भी, आर के सी एफ, ये वाला क्वेश्चन बताइए, ये भी, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये भी, लेकिन उतना भी अच्छा नहीं कि आप ना कर पाएँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप कैसे दिमाग लगाएंगे, देखिए कह रहा है बाएं से दाएं चलना है, तो पहले इस पे नंबर भरेंगे, फिर इस पे भरेंगे, फिर इस पे भरेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, अब देखिए यहाँ पे कैसे आ गया, यहाँ पे पहले जे है, यहाँ भी जे है, यहाँ भी जे है, यहाँ भी जे है। अगर यहाँ पे हम जे लिखते हैं, यहाँ पे मान लीजिए हम जे लिखते हैं, ठीक है, तो जे कैसे आएगा, ठीक है, जे कैसे आएगा बताइए। तो जे आने का तरीका क्या है, जे में से अब देखिए यहाँ पे आपका सी के रिस्पेक्ट में देखिए, सी अगर हम यहाँ पे सात जोड़ते हैं तब सात तीन दस हो जाता है, यहाँ पे दस दस पे जे आता है। और यहाँ पे अगर हम तीन तीन जोड़ते हैं तो एफ हो जाता है। तो ठीक है, इसके रिस्पेक्ट में आप देखिए सात हम यहाँ पे जोड़ दिए हैं जे में, तीन में, सी में, सी में जब सात जोड़े हैं दस आया है। तो यहाँ भी अगर कोई ऐसा अक्षर होगा जो इसमें जोड़ सात, अगर सात यहाँ पे जोड़ देंगे तो जड़ हो जाएगा। तो कैसे जड़ होगा बताइए। अगर हम पहले दू, ये दूसरे सेकंड नंबर देखिए, यस आर एन आर, अगर हम यस में, यस कितना होता है उन्नीस, उन्नीस नौ सात सोलह छब्बीस हो जाता है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे यस लिख देते हैं और यहाँ पे हम प्लस सात यहाँ ले जाके जोड़ते हैं तो फिर जड़ आ जाता है कि नहीं, आप ये बताइए, आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, ठीक है। ऐसे ही सोचिए, आपको यहाँ से करना है, कहाँ से, आपको बीच से उठाना है, ठीक है। ऐसे सवाल आपका अगर आ जाएगा तो आप फंस जाएंगे, ठीक है। प्लीज़ ये सब सवाल देख लीजिए, क्योंकि ऐसे सवाल आने पे आपका दिमाग वहाँ काम करेगा, क्योंकि आप यहाँ पे सॉल्व कर चुके हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, क्योंकि यहाँ पे के से कितना आ जा रहा है, प्लस तीन जा रहा है, तो के कितना होता है, ग्यारह होता है, आपका के ग्यारह होता है। ग्यारह से अगर प्लस तीन जाएंगे तो कितना होगा, ग्यारह तीन चौदह होता है, तो चौदह किस पे आ जाता है, यन आ जाता है। तो देखिए यन भी है, तो यहाँ पे यन लिख दीजिए। तो यहाँ पे क्या है, J S N, J S N, देखिए पहला आपका हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ आपको यहाँ से जब तक यहाँ पे नहीं लाएंगे तब तक यहाँ पे थोड़ा कम सोच पाएंगे, ठीक है। या आप दूसरे वाले से करिए कि के से आर कैसे हो गया, ठीक है। तो लेकिन अगर ऑप्शन से कर देंगे तो ज़्यादा सिंपल पड़ेगा, ठीक है। तो I hope ये वाला आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलिए अब देखिए दूसरा, अब यहाँ पे लिखा गया है यक्स का अर्थ भागे है, माइनस का अर्थ गुणा है, भागे का अर्थ प्लस है और प्लस का अर्थ माइनस है। अब देखिए इसमें क्या होगा आपका, अब देखिए लिखा गया है तीन ठीक है। अब क्या कह रहा माइनस का अर्थ क्या लिखा गया, पहले मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। माइनस का अर्थ, माइनस को क्या कहते हैं, करेंगे माइनस को गुणा कर देंगे, ठीक है। और देखिए गुणे का अर्थ कितना है, ये गुणा है तो गुणे का अर्थ भागे है, तो गुणे का अर्थ क्या है आपका, गुणा है, ठीक है। इसका अर्थ कितना है, भागे है, ठीक है। अब क्या भागे का अर्थ, जो भाग का अर्थ होता है इसका अर्थ प्लस होता है, प्लस का अर्थ होता है माइनस होता है, ठीक है। अब देखिए इतना सवाल आ गया। अब तीन तो माइनस कहाँ क्या है, तो माइनस का अर्थ गुणा होगा तो गुणा लगा देते हैं, फिर हम पंद्रह लिख देते हैं, ठीक है। भागे का अर्थ प्लस है तो प्लस कितना उन्नीस कर देते हैं, फिर इन ब्रैकेट में बंद कर देते हैं। गुणे का अर्थ भागे है, भागे कर देते हैं, आठ कर देते हैं। प्लस का अर्थ माइनस है, माइनस छः कर देते हैं। अब देखिए पंद्रह तिया पैंतालीस हो जाएगा, प्लस उन्नीस हो जाएगा, क्योंकि पहले आप ब्रैकेट है, बोर्ड मास पढ़े हैं पहले ब्रैकेट, इसके बाद भागे आठ माइनस छः, इसको मत छेड़िएगा। अब इसका कितना हो जाएगा, पैंतालीस और उन्नीस, तो नौ पाँच चौदह चार, और ये चार एक पाँच और एक छः, चौंसठ हो जाएगा। अब भागे है तो पहले भाग करेंगे फिर माइनस वाला काम करेंगे ना, बोर्ड मास से पढ़ेंगे B O D M A S, तो बी वाला कितना आ जाएगा, पहले ब्रैकेट फिर ओ, मतलब जहाँ ऑफ या गुणा उड़ा ऑफ हो, ठीक है, उसको गुणा में कर देंगे। और डी मतलब क्या होता है, डिवाइड, तो पहले डिवाइड करेंगे तो आठ माइनस छः, तो आठ अठाई चौंसठ, तो ये कितना कट के हो जाएगा, आठ हो जाएगा, तो आठ फिर माइनस छः लिखा गया है, फिर दो आ जाएगा, फिर ऐसे देखिए दो आ गया। इसको पहले वीडियो आप पॉज करके खुद कर लीजिएगा तब करिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे तीन और चार के बीच घड़ी की दोनों सुइयाँ कब एक साथ होंगी, जब एक साथ कहे तो जीरो डिग्री जान लीजिएगा। हम फार्मूला क्या बताए हैं, दो बटे ग्यारह कहा है A one plus A two. अब देखिए ए वन कितना लिखेंगे, ए वन लिखेंगे तीन गुणे तीस, हमेशा तीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, नब्बे हो जाएगा। अब एक साथ पूछा है तो ए टू जब एक साथ कह रहा है तो ए टू जीरो मान लेंगे। अगर कह रहा था, कहता कि ये नब्बे डिग्री का कोण बढ़ाते हैं तो ए टू नब्बे हो जाता, तो दो बटे ग्यारह ये कितना आ गया, नब्बे आ गया। एक साथ पूछा है तो जीरो कर देंगे, ठीक है, एक साथ वाला ज़्यादा आता है, दो बटे ग्यारह, फिर यहाँ नब्बे हो गया, कितना एक सौ अस्सी और नौ दूनी अट्ठारह बटे ग्यारह, तो यहाँ भागे ग्यारह करें, ग्यारह एक के ग्यारह आ गया, ठीक है। इसका कितना हो जाएगा आपका सात जीरो, ग्यारह छक्का छाछठ हो जाएगा, तो ये चार हो जाएगा, अब क्या करेंगे, इसको लिखने का तरीका देख लीजिए कैसे लिखा जाता है। जिसको आप निकालें उसको पहले नि-, क्या निकालने हैं, सोलह ही निकालने हैं तो उसको पहले लिख दीजिए। जो नीचे है वो भगवान की दया से ऊपर आएगा, जो ऊपर है वो नीचे जाएगा, ठीक है। ये सोलह सही चार बटे ग्यारह। अब तीन बजे से कह रहा है तो तीन बज के सोलह बटे चार बटे ग्यारह, ऐसे ही क्वेश्चन हो जाएगा ये, ठीक है। अगर आपको पसंद आ रहा होगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। समीर आनंद की वर्तमान आयु क्रमशः पाँच अनुपात चार है के अनुपात में तीन वर्ष बाद। अब देखिए माना समीर का कितना है, समीर की, की आयु पाँच एक्स मान लीजिए, आनंद का चार एक्स मान लीजिए, ठीक है। तो यहाँ लिख दीजिए पाँच एक्स और बटे चार एक्स। करा तीन वर्ष बाद, हम करें तीन वर्ष आगे चलेगा, हम करें चला दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। उनकी आयु का अनुपात ग्यारह बटे नौ हो जाता है। बस आनंद की वर्तमान आयु क्या होगा, इसी में जो यक्स निकलेगा इसी में चार में गुणा कर दीजिए, आ जाएगा। अब हम निकाल ही लेते हैं, तो निकालने में कितना आ जाएगा, इसको यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दीजिए तो कितना आ जाएगा, पाँच नौ पैंतालीस एक्स, तीन नौ सत्ताईस, ठीक है। अभी इसका कितना है, ग्यारह चौक चौवालीस यक्स प्लस तैंतीस हो गया। अब यहाँ पैंतालीस में से चौवालीस आप घटा देंगे तो पैंतालीस में से चौवालीस घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, तो एक्स आ जाएगा, इधर लाएंगे ना, और इधर से तैंतीस में से, से चार आ जाएगा, हो गया। अब अगर यहाँ पे तैंतीस में से सत्ताईस घटाएंगे तो चार नहीं आएगा, आपका आ जाएगा तीन और तीन छः आ जाएगा ना, छः आएगा, सॉरी छः आ जाएगा, ठीक है। तो x बराबर छः आ गया, ठीक है। तो ये छः को आप x के बराबर छः निकल गया। अब कह रहा है आनंद की वर्तमान आयु पूछा है, तो आनंद की वर्तमान आयु का चार एक्स है, तो चार गुणे छः बराबर चौबीस हो जाएगा। बस यही करना था आपको ना। देखिए ये सिंपल ऐसे भी क्वेश्चन आपके पेपर में आ जाएगा, ठीक है। ये करा सॉल्व करिए। देखिए इस टाइप के सवाल को आप देख के वहाँ पे क्या करेंगे, ठीक है, कुछ नहीं करना है आपको। अब देखिए यहाँ पे दो कैसे बना ये देखिए, अगर यहाँ पे एक एक जोड़ेंगे तभी तो आपका दो बनेगा, ठीक है। तो अगर सबकी वैल्यू हम एक मान ले, ए, ए की वैल्यू भी एक मान ले, बी की वैल्यू भी एक मान ले, तो यहाँ पर हम पुट करेंगे A by B plus B by A बराबर दो। तो ए की वैल्यू कितना है हम मानेंगे एक मान लेते हैं, बी की वैल्यू कितना है ए भी एक मान लेते हैं, फिर बी की भी एक, तो ए दो आ गया। अब देखिए एक, अब देखिए दो बराबर दो हमारा सेटिस्फाई कर दिया। अब कह रहा है ए माइनस बी, ए की वैल्यू एक माने हैं, बी की वैल्यू एक माने हैं, जीरो आ गया, बस आपका इस आंसर आ गया। ज़्यादा कुछ इसमें दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है, कि आप सॉल्व करेंगे स्क्वायर का रूट बनाएंगे तो वो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है। वैल्यू पुट करके देख लीजिए।
अब देखिए ये वाला क्वेश्चन, ये वाला जैसे पहला क्वेश्चन करे थे ऐसे ये भी देखिए, तो ये भी क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन कैसे करेंगे आप बताइए। अब देखिए यहाँ पे लिखा गया तीन छः तीन, ये ऐसे। अब देखिए क्या करेंगे, यहाँ पे लिखा गया तीन और छः, तो पहले भाग करिए। देखिए छः को अगर हम तीन से भाग करेंगे दो आ जाएगा, दो आ गया, ये वाला काम ख़त्म हो गया, यहाँ पे दो आ गया। अगर दो को चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ आ गया। अब आप समझ गए होंगे। फिर करिए, यहाँ पे करेंगे तो यहाँ नौ हो जाएगा, नौ को तीन से मल्टी करेंगे सत्ताईस हो जाएगा। यहाँ पे करेंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच तिहाई पंद्रह, यहाँ तीन आ गया, तीन, और तीन को यहाँ पे किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि नौ आ जाएगा। तो बताइए तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तभी तो नौ आएगा, तो तीन से मल्टीप्लाई कर नौ आ गया। बस I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए हम देखते हैं ये क्वेश्चन, देखिए इससे भी क्वेश्चन आपके पेपर में आने की संभावना है। पाँच चार छब्बीस छः तीन चार आठ पाँच, ये देखिए। अब देखिए एक बार वीडियो पॉज करके आप बता दीजिए, इसके बाद मैं तो बता ही रहा हूँ। अब देखिए I hope आप सॉल्व कर लिए होंगे। देखिए पाँच को चार से मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, पाँच चौक बीस, पाँच चौक बीस, बीस में छः जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, छब्बीस आ जाएगा, छब्बीस आ गया। छः को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा, अट्ठारह होगा, अट्ठारह में चार जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, बाईस आ जाएगा, बाईस है। देखिए आठ को तीन में चौबीस आ जाएगा, चौबीस में पाँच जोड़ेंगे, ठीक है, पाँच जोड़ देंगे चौबीस में तो कितना आ जाएगा, उनतीस आएगा, उनतीस है। तो ऐसे ही इस टाइप के सवाल में ऐसे इधर उधर का जोड़ना रहता है, ठीक है। अब देखिए ये क्वेश्चन एक बार वीडियो पॉज करके, अच्छा क्वेश्चन है, आप वीडियो पॉज करके प्लीज़ बताइए कितना आ जाएगा। राइट का बयालीस होता है, कैट का सत्तावन होता है, लेट का बड़ा कितना हो जाएगा, एल ए टी ई। अब अब देखिए यहाँ पे कैसे हुआ, पहले आप वहाँ पे क्या करेंगे, कहे सोचेंगे, देखिए सोचेंगे वहाँ पे क्या, क्योंकि कोई भी होगा वही यही सोचेगा कि आर का कितना होता है, अट्ठारह होता है, लिखते हैं। एक का कितना होता है, एक होता है, लिख देते हैं। टी का कितना होता है, बीस होता है। अब हम जोड़ेंगे इसको, वहाँ पे यही सब बच्चे करेंगे, कितना हो जाए अट्ठारह एक उन्नीस प्लस बीस, तो ये आपका उनतालीस हो गया, लिखा गया है बारह। तब हम कुछ सोचेंगे कि तीन जोड़ देते हैं, ठीक है। तो देखिए कैट का भी कितना आ जाता है, अब नहीं आ रहा है ना, तो देखिए अगर ये आप कैट का भी ऐसा कर लीजिए, सी का कितना होता है, तीन होता है, ए का एक होता है, टी का बीस होता है, तो कितना चौबीस ही आ रहा है, यहाँ सत्तावन दिया है। तो आपके दिमाग में सोचें सोचेंगे कुछ ना कुछ तो अलग ही होगा। अब देखिए यहाँ पे एक देखिए आर का, आर का वो उल्टा करिए, इस टाइप के सवाल में फिर उल्टा कर, आर का उल्टा, आर अट्ठारह पे होता है तो ऐसा दो चीज़, दो चीज़ की वैल्यू सत्ताईस होनी चाहिए, तो अट्ठारह में अगर नौ जोड़ेंगे तो तभी सत्ताईस होगा ना, इसका अपोजिट वाला, ठीक, तभी सत्ताईस होगा। तो यहाँ पे आर के स्थान पे हम नौ लिखते हैं, तो यहाँ पे हम फिर से लिखते हैं आर ए टी, तो आर का स्थान पे हम नौ लिख देते हैं, ठीक है, क्योंकि अट्ठारह नौ सत्ताईस, सत्ताईस बनाना है, ठीक है, उसका अपोजिट वाला कर रहा है। ए का कितना होता है, एक होता है, एक में अगर हम छब्बीस जोड़ेंगे तब सत्ताईस होता है। छब्बीस कितना हो, किसका होता है, जेड का होता है, उससे नहीं मतलब है। बीस टी का आपका बीस होता है, बीस और सात होता है, सात किसका होता है, तो आपका सात होता है इसका जी का, तो सात जोड़ देंगे क्योंकि बीस और सात सत्ताईस हो रहा है, ठीक है। अब इसको जोड़िए कितना होगा, नौ सात सोलह प्लस छब्बीस, दो एक तीन एक चार, देखिए बयालीस आ गया, ठीक है। राइट का आपका बयालीस आ गया, सेम टू सेम आपका सत्य इसका भी करना है, किसका, कैट का, तो कैट का भी हो जाएगा, तो हम लेट का करते हैं, ठीक है। अब एल कितना होता है, एल का होता है बारह, तो बारह पंद्रह सत्ताईस होता है, तो पंद्रह किसका होता है, पंद्रह हम ये भी जोड़िए या न ये खाली इतना ये पंद्रह ओ ओ पंद्रह होता है तो पंद्रह हम लिख देते हैं, ठीक है। ए कितना होता है, ए का हम देखें छब्बीस होता है, प्लस छब्बीस कर देते हैं, ठीक है। टी का बीस होता है तो बीस सात सत्ताईस होता है, सात किसका होता है, जी का होता है, सात लिख देते हैं। ई कितना होता है, ई पाँच का होता है तो पाँच कितना होता है, बाईस पाँच, तो ये भी लिख देते हैं, प्लस भी का कितना होता है, बाईस लिख देते हैं, ठीक है। बाईस पाँच सत्ताईस होता है, बाईस लिख देते हैं। अब आप जोड़िए कितना आ जाएगा, छब्बीस पंद्रह, तो छः पाँच ग्यारह, दो एक तीन एक चार, ठीक है, कितना हो गया, दो एक तीन एक चार। अब इसके बाद सात जोड़िए तो कितना हो गया, आठ और चार, एक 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 चीज़ मैं बताता हूँ तो आपकी याद हो। फिर बाईस जोड़िए तो कितना हो जाएगा, आठ दो दस, चार दो छः एक सात, सत्तर हो गया। देखिए सत्तर आया है आपका, तो उल्टा करके आपको जोड़ देना है, ठीक है। इस क्योंकि सत्ताईस आर सत्ताईस दोनों का वो होता है ना अपोजिट, उसका दोनों का योग सत्ताईस होता है, ठीक है। इतना आपको याद रखना है। प्रथम आठ अभाज्य संख्याओं का योग कितना होगा, तो इसको जोड़िए, पहली अभाज्य संख्या दो, दो पहली अभाज्य संख्या होती है, फिर इसके बाद तीन, इसके बाद पाँच, इसके बाद सात, इसके बाद ग्यारह, फिर तेरह, फिर सत्रह, जोड़ दीजिए कितना, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक और जोड़िए, एक उन्नीस हो जाएगा। अब जोड़ दीजिए कितना हो जाएगा, इसको इसको जोड़ दीजिए, जो आराम पड़े कितना, तेरह और सात बीस, बीस पाँच तीन आठ दो दस, बीस दस तीस हो गया, बचाइए तीस और ग्यारह कितना हो गया, इकतालीस हो गया, इकतालीस और सत्रह तो इकतालीस सत्रह आपका हो जाएगा अट्ठावन, तो अट्ठावन हो गया, इकतालीस और सत्रह अट्ठावन हो गया, अट्ठावन में उन्नीस जोड़ दीजिए, नौ आठ सत्रह पाँच एक छः एक सात सतहत्तर आ गया, ठीक है, बी वाला आपका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। कह रहा है प्रथम आठ अभाज्य संख्याओं का योग, तो आठ अभाज्य संख्या जोड़ दीजिए, उसका योग लगा दीजिए, हो गया। वह अंक ज्ञात कीजिए जो पंद्रह से गुणा करने पर एक सौ छियानवे बढ़ जाता है। अब देखिए अंक क्या होगा, मान लीजिए हम एक्स है, वह अंक, उसको अगर हम पंद्रह से गुणा कर देते हैं तो कितना बढ़ जाता है, एक सौ छियानवे बढ़ जाता है उस अंक से, ठीक है, बस यही आपको करना है। तो कितना हो जाएगा, पंद्रह यक्स बराबर one ninety six plus x. अब इसको इधर करेंगे कितना हो जाएगा, चौदह एक्स, क्योंकि ये पंद्रह एक्स है, इधर करेंगे तो एक माइनस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा एक सौ छियानवे, ठीक है। इसको इधर करेंगे ना तो इतना समझ रहे होंगे आप ना। अब देखिए x बराबर कितना हो जाएगा, एक सौ छियानवे बटे चौदह, तो ये कितना हो जाएगा, चौदह चौका एक सौ छियानवे, तो बी आपको I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। समांतर श्रेणी का पाँच ग्यारह सत्रह का एक सौ एकवां पद क्या है। देखिए अभी BPSC में आया है, ये क्या होगा। अब कह रहा है पाँच ग्यारह सत्रह, समांतर श्रेणी का पहले फार्मूला याद रख लीजिए, एनवा पद बराबर एनवा पद पूछ रहा है ना, तो a plus n minus one into d, ये फार्मूला होता है। आपको ए पता है, ए बराबर पाँच, जो पहला अंक होता है वही। डी बराबर क्या होता है, ग्यारह में से पाँच घटा दीजिए, तो ग्यारह माइनस पाँच बराबर छः, ये डी हो गया। तो एनवा पद एक सौ एकवां पूछा है तो एक सौ एकवां लगा दीजिए। तो ए कितना है, पाँच हो गया, प्लस एक एन कितना है, तो एनवा एक सौ एक है ना, तो एक सौ एक माइनस एक इंटू डी, डी कितना है, छः है, कितना है, पाँच प्लस सौ इंटू छः, कितना हो जाएगा, पाँच प्लस छः सौ, कितना हो जाएगा, छः सौ पाँच, ठीक है। अब देखिए इतना आ गया। चलिए हम नेक्स्ट देख लेते हैं, ये वाला क्वेश्चन देख लीजिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है। अब देखिए इसमें कुछ नहीं करिए, पैंतीस को आप ए मान लीजिए, सत्ताईस को आप बी मान लीजिए, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर प्लस, इसमें कुछ मत करिएगा, ये इसका स्क्वायर स्क्वायर मत करिएगा, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर। अगर आपको आ रहा होगा तो आप अपने हिसाब से करिए, तब तक वीडियो पॉज करके मैं आपको बता ही रहा हूँ। A square plus B square, फिर मैंने पहले मैंने सत्त पैंतीस को ए माना है, सत्ताईस को बी, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो A square plus B square plus two A B ना। अब इसको जब ओपन करेंगे तो A square plus B square plus कितना आ जाएगा, वो ए माइनस है ना, तो minus minus two A B upon A square plus B square है ये। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, minus two A B plus minus plus two A B minus two A B cut गया, ऊपर आ गया two A square plus two B square, ठीक है। कैसे, क्योंकि दो बार ए है दो बार बी है, upon A square plus B square. अब दो अगर हम कॉमन ले लेंगे तो ऊपर भी ए स्क्वायर बी स्क्वायर बच जाएगा, ठीक है। इसको हम इसको कर देते हैं कैंसिल, ठीक है। यहाँ पे हम A square plus B square, तो ये सिर्फ दो बचेगा, ठीक है। आपका देखिए दो आ गया। इसको हल मत करिए, एक को एक को ए मान लीजिए, एक को बी मान लीजिए, इसके बाद सॉल्व करिए, खुद ही आ जाएगा, ठीक है। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं, ज़्यादा कुछ ये क्वेश्चन शायद वही पुराना क्वेश्चन है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको पसंद आ गया हो तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मेरा सिर्फ करवाने का ये मतलब था कि ऐसे ही क्वेश्चन आपके पेपर में बनने वाले हैं, इस टाइप के क्वेश्चन की आप प्लीज़ प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। या मैं आपको प्रैक्टिस करवाऊंगा, आप प्रैक्टिस कर लीजिए। तो चलिए आज के लिए इतना है, धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।